तो ये वायुमंडल की संरचना पर हमने डिस्कशन किया था अभी थोड़ी देर पहले। देखिए पाँच इसकी परतें बताई थी आपको मैंने, मंडल बताए थे, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्यमंडल। इनकी सभी विशेषताएँ मैं आपको बता चुका हूँ इससे पहले। क्षोभ मंडल में आपको थोड़ी देर पहले बताया था मैंने कि यहाँ पर तापमान जो है वो बदलता रहता है, है ना, वायुदाब के कारण से, और इस वजह से यहाँ पर ऊंचाई पर जाने पर क्या होता है, तापमान में कमी आती है। और ये 12 मीटर की इसकी हाइट मानी जाती है पृथ्वी से। पृथ्वी में आंधी, तूफान, कोहरा, बादल, ओलावृष्टि, ये सारी मौसमी घटनाएँ जो होती हैं इसी मंडल पर होती हैं। समताप मंडल में आपको बताया था क्योंकि यहाँ पर तापमान समान रहता है, कोई मौसमी घटना नहीं होती, इसलिए इसको हम समताप मंडल कहते हैं। इसकी ऊंचाई पृथ्वी से तो एक सौ, पृथ्वी से 50 किलोमीटर है, और वैसे अगर देखा जाए तो 12 से 50 किलोमीटर के बीच का ये क्षेत्र है। यहाँ पर कोई मौसमी घटना ना होने के कारण से वायुयान उड़ाने के लिए ये एक आदर्श स्थिति मानी जाती है इसको, ठीक है। ये प्रश्न पूछा जाता है कि वायुमंडल के किस मंडल में वायुयान उड़ाए जाते हैं या वायुयान के लिए अच्छा माना जाता है, तो वो समताप मंडल है। ओजोन परत इसी के अंतर्गत आती है। ओजोन परत क्या करती है, पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। अब आपने ये बताना है कि ओजोन परत का जो क्षय हो रहा है, यानी कि उसमें जो छेद हो रहा है, वो ग्लोबल वार्मिंग के कारण से हो रहा है, ये हम कई बार सुनते रहते हैं, लेकिन प्रमुख तत्व क्या है जिसकी वजह से वो हो रहा है, ये बताना है आपने, कौन सी गैस है ऐसी, ठीक है। मध्य मंडल में आपको बताया था मैंने, इसकी ऊंचाई जो है 50 से 80 किलोमीटर तक होती है, है ना। और इसके बाद आपका है थर्मोस्फीयर, तापमंडल, इसको हम दो भाग में बांटते हैं, that is ion मंडल और बाह्य मंडल। आयन मंडल में बहुत सारे आयन होते हैं, इसलिए इसको आयन मंडल कहा जाता है। यहाँ से रेडियो एक्टिव जो तरने, तरंगे होती हैं वो पृथ्वी की ओर परावर्तित होती हैं। इसकी ऊंचाई 80 से 600 किलोमीटर होती है। और ऐसे ही फिर अंतिम है आपका बाह्यमंडल, जहां पर हम पृथ्वी के जितने भी उपग्रह वगैरह होते हैं उनको प्रक्षेपित करते हैं, ठीक है ना। तो उपग्रह कहाँ प्रक्षेपित होते हैं आपको याद रखना है, बाह्यमंडल में होते हैं, ओके। चलिए, विश्व की प्रमुख नदियां, अब ये हमारा मेन टॉपिक है आज का। सबसे पहली नदी, देखो अब नदियां हैं, बहुत सारी नदियां हैं, लेकिन जो मुख्य नदियां हैं वो मैंने यहाँ पर आपके लिए रखी हुई हैं, इनको आप देख लीजिएगा, विशेष बातें इनकी हैं, ठीक। और ज्यादा मैं इस पर डिस्कशन नहीं करूंगा, आप लोग से सुनिएगा। और अभी थोड़ी देर बाद फिर इसका मैप दिखा करके आपको ये लोकेशन इनकी दिखा दी जाएंगी। नील नदी कहाँ पर है देखिए, यह विश्व की सबसे लंबी नदी है और लगभग 6650 किलोमीटर इसकी लंबाई मानी जाती है। ये Uganda, Burundi, DR Congo, Kenya, Ethiopia, Sudan, Uganda और मिस्र, ये इतने सारे देशों में होकर के गुजरती है, ठीक है। फिर आपका है मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है। छोटी छोटी क्लासेस में आपने खूब पढ़ा होता है ये, ठीक। और ये नोट करना है आपने कि ये जो नदी है ये लगभग ग्यारह देशों से होकर के गुजरती है। इसका उद्गम स्थान कहाँ है? तो ध्यान दें, मध्य पूर्व अफ्रीका, ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, याद रखिएगा इसको आप, ठीक। क्या? विक्टोरिया झील, मध्य पूर्व अफ्रीका की विक्टोरिया झील से ये आपकी स्टार्ट होती है और कुछ भूवैज्ञानिक कीवू झील के निकट म्यूंगवे वनों का, वनों को इसका उद्गम मानते हैं, लेकिन आपने विक्टोरिया झील याद रखना है, ठीक है। इसके बाद ये तो निकलती है श्वेत नील, विक्टोरिया झील से निकलती है श्वेत नील के नाम से। इसकी मुख्य सहायक नदी जो है नीली नदी, जो कहाँ से निकलती है? इथोपिया। इथोपिया को हॉर्न ऑफ अफ्रीका भी कहा जाता है। हॉर्न मतलब सींग होता है, अफ्रीका की सींग किसे कहा जाता है? तो इथोपिया को कहा जाता है, ठीक है, याद रखना है ये। सिर्फ नदियाँ आप पढ़ रहे हैं, अगर बीच में कुछ आपको ऐसा कंटेंट मिलता है तो उसको आप नोट कर लें, याद कर लें, ठीक। तो यहाँ से इथोपिया से, सॉरी इथियोपिया से एक इसकी नई सहायक नदी जो है वो निकलती है, इसका नाम नील, नीली नील नदी, नदी है, ठीक है। और श्वेत और नील नदी के संग के उपरांत इसे, के संगम के उपरांत इसको नील नदी कहा जाता है। संगम होगा यहाँ, ये संगम कर लीजिए इसको। तो श्वेत और नीली नदी के संगम के उपरांत इसे नील नदी कहा जाता है, ठीक। तो ये था आपका नील नदी के बारे में। अब है अमेजन। अमेजन को सबसे बड़ी नदी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी चौड़ाई बहुत ज्यादा है। नील नदी की लंबाई तो बहुत है लेकिन चौड़ाई कम है। तो अमेजन विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी है जिसका विस्तार 6400 किलोमीटर बताया जाता है। अफवाह क्षेत्र की दृष्टि से, अफवाह तो वो हो जाएगा ना आपका अफवाह फैलाने वाला, अपवाह होता है वो, ठीक है। पौ करिएगा इसको, आप करेक्ट कर लीजिएगा, पौ होता है ये, फौ नहीं होता। अपवाह क्षेत्र में, क्षेत्र की दृष्टि से यह विश्व की सबसे बड़ी नदी है। बताया था आपको मैंने कि नील नदी लंबी बहुत लेकिन चौड़ी नहीं है, लेकिन अमेजन जो है वो बहुत चौड़ी भी है और काफी लंबी भी है। इस वजह से ये माना जाता है कि इसमें सबसे अधिक पानी होता होगा, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आपको आ रहा होगा मन में तो पूछ लीजिएगा। हाँ, अमेजन, अमेजन, अरे गंगा कहाँ से हो जाएगी, अमेजन है, अमेजन। गंगा से बड़ी तो ब्रह्मपुत्र ही है, ठीक है। हाँ, तो अमेजन सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, ये याद रखना आपने। विश्व की सबसे बड़ी नदी जो है अमेजन है, सबसे लंबी नदी कहेगा तो नील, सबसे बड़ी नदी अमेजन, सबसे लंबी तो नील, याद रहेगा।
हाँ, इसका उद्गम स्थान कहाँ है? एंडीज पर्वत में। देखिएगा इसका उद्गम स्थान कहाँ है? एंडीज पर्वत में, जो कि पेरू में पड़ता है। अभी पर्वत पढ़ाए थे ना आप लोगों को मैंने, रॉकी, एंडीज और एंडीज का बताया था कि सबसे बड़ी जो पर्वत श्रेणी है वो कौन सी है? एंडीज है। कितनी है इसकी लंबाई बताओ? 7200 अराउंड थी कुछ, याद है या भूल गए? बताइए। चलिए इसके आगे है यांग टिसी नाम सुना ही होता आपने, तिरसठ सौ किलोमीटर लंबी नदी है, चीन की नदी है। यह विश्व की तीसरी सबसे बड़ी नदी है और एशिया की अगर बात करेंगे तो एशिया की सबसे लंबी नदी में ये आती है। यह प्रशांत महासागर पर गिरती है और इसका उद्गम कहाँ से है? तो उद्गम याद रखिएगा सिकोंग की पहाड़ी से, ठीक है। अभी आपको मैंने तीन नदियों के उद्गम बताए हैं, फटाफट जल्दी जल्दी आप लोग बताइए क्या क्या नाम है इनके, लिखिए चैट बॉक्स में फटाफट जल्दी लिखिए। नेक्स्ट है देखिए मिसिसिपी, मिसोरी, जेफरन। तो सिर्फ मिसिसिपी नाम से याद रखिए इसको आप, ये उत्तरी अमेरिका में है और इसकी लंबाई 6275 किलोमीटर है। इसका स्रोत यानी कि इसका उद्गम स्थान जो है वो क्या है? झील इटास्का हिमानी। हिमानी मतलब ग्लेशियर होता है आपका। क्या है? झील इटास्का। मोहाना मैक्सिको की खाड़ी में ये गिरती है। मुहाना मतलब मुहाना होता है ये, हाँ। स्रोत मतलब जहाँ से निकलती है, मुहाना मतलब जहाँ पर ये मिलती है। कहाँ मिलती है? मैक्सिको की खाड़ी, याद रखना है, भूलना नहीं है। इसकी प्रमुख सहायक नदियों में रेड रिवर, ओहायो, आक्रांसा आदि हैं। ये इतनी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं होती है, ठीक। नेक्स्ट हम आते हैं विश्व की नदी के संबंध में प्रमुख तथ्य। अब चार हमने बड़ी बड़ी नदियाँ पढ़ ली हैं, अब वो नदियों से संबंधित कुछ तथ्य हैं उनको हम जान लेते हैं। क्या क्या है देखिए, पहला है आपका सिंधु व उसकी सहायक नदियों से निर्मित अन्य अनगिनत नहरों के कारण पाकिस्तान को नहरों का देश कहा जाता है। तो नहरों का देश किसे कहते हैं हम? पाकिस्तान को कहते हैं, याद रखना आप। इरावती नदी को म्यांमार की जीवन धारा कहा जाता है। तो म्यांमार की जीवन धारा किसे कहते हैं? इरावती नदी को कहते हैं, ओके। पीली मुलायम मिट्टी के कारण वांग्यो नदी जो चीन में है को पीली नदी कहा जाता है। तो नील नदी तो कहाँ है आपकी बताओ? अफ्रीका के क्षेत्र में है, लेकिन पीली नदी कहाँ है बताओ? तो चीन में है, ठीक है। वांगो नदी को पीली नदी कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा इसको आप। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वोल्गा है। और कहाँ से निकलती है? वल्दाई की पहाड़ियों से निकल करके कैस्पियन सागर में मिलती है। बस इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि ये सबसे लंबी नदी कौन सी है यूरोप की, तो वोल्गा।
राइन नदी यूरोप का सबसे व्यस्त जलमार्ग है, मतलब कि यहाँ पर व्यापार वगैरह बहुत ज्यादा होता है, नाव वगैरह जहाज वगैरह बहुत ज्यादा चलते होंगे, इसलिए इसको यूरोप का सबसे व्यस्त जलमार्ग कहा गया है। अच्छा, किसे इटली की गंगा कहा जाता है? किसे इटली की गंगा कहा जाता है? तो पो नदी को। पो नदी को इटली की गंगा कहा जाता है। तो गंगा दो ही जगह है, एक तो मोदी के भारत में और एक सोनिया गांधी के इटली में, ठीक है। मैं सिर्फ याद करने के लिए बोल रहा हूँ, ऐसा कहीं पता लगा कंप्लेन कर दिया आप लोग मेरी, ठीक है। सिर्फ ये याद करने के लिए तरीका आपका ये, ठीक। गंगा कहाँ है? एक तो भारत में और दूसरा इटली में। तो इटली को आप राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी से याद कर सकते हो। मर्रे तथा डार्लिंग नदियां ये कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की प्रमुख नदियां हैं ये। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। देखो पो नदी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इटली की गंगा इसको कहा जाता है। राइन नदी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूरोप का सबसे व्यस्त जलमार्ग है ये। वोल्गा इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूरोप की सबसे लंबी नदी है, ठीक। फिर है कांगो। कांगो नदी तो आपको नाम पता ही है कि अफ्रीका में है, कोई नई बात है नहीं है। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये विषुवत रेखा को दो बार विभाजित करती है। कांगो एक ऐसी नदी है जो कि विषुवत रेखा को दो बार विभाजित करती है। ये प्रश्न आपसे पूछा सकता है एग्जाम में, इसलिए इसको आप विशेषकर ध्यान दीजिएगा। लिम्पोपो मकर रेखा को दो बार काटती है, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। मकर रेखा को कौन दो बार काटता है? तो लिम्पोपो, ठीक है। रोम, रोम में एक टाइबर नदी है जो एपी, एपिनाइन पर्वत से निकल करके भूमध्य सागर में गिरती है। ये इतनी इंपॉर्टेंट तो नहीं रहेगी। नदियों के किनारे स्थित विश्व के प्रमुख शहर। चलिए, इससे पहले कि हम इसको रिवाइज करते हैं, आप एक बार जो ऊपर आपको पढ़ाया गया है उसको एक बार दोबारा से देख लीजिए और कोई भी एक डाउट है तो पूछिए। तो ठीक है, फिर अभी आप लोगों को मैं मैप के थ्रू भी दिखा दिया हूँ कि कौन सी नदी कहाँ पर है और कहाँ से उसका मुहाना होता है, कहाँ पर खत्म होती है। इसको आप लोग को बोल दिया जैसे कि वर्ल्ड मैप लेकर के आप अपने घर पे आराम से इसे मार्क कीजिएगा। अब आते हैं हम नदियों के किनारे स्थित विश्व के प्रमुख शहरों पर। कौन कौन से शहर नदियों के किनारे बसे हैं देखिए, आप लोग सिर्फ देखिए, मैं बोलूंगा नहीं इनको, है ना। पाकिस्तान का लाहौर जो है रावी नदी किनारे है। सबसे पहले न्यूयॉर्क कहाँ है? हडसन नदी के किनारे है। लाहौर रावी के किनारे है। काहिरा नील के किनारे, खार्तूम, खार्तूम, पर्थ, पर्थ याद रखना है आपने। जो इंपॉर्टेंट शहर है उनके नाम याद रखिए आप, है ना। इंपॉर्टेंट शहर और इंपॉर्टेंट नदियां, ये तो इंपॉर्टेंट है। जो इंपॉर्टेंट नदी है, फेमस नदी है, उसके किनारे कौन कौन से शहर है ये भी आपको पता होना चाहिए, और जो इंपॉर्टेंट शहर है वो किस नदी के किनारे है ये भी आपको पता होना चाहिए। कराची किसके किनारे है? सिंधु के किनारे है, ठीक है। ये आप लोग देख लीजिएगा। तो ये हमारा डॉक्यूमेंट ओवर होता है आज का, ठीक। चलिए तो देख लीजिए फिर आज की क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा है। सबसे पहले आपको मैंने एक हल्का सा रिवीजन करवाया किसका, जो आपने लेयर्स पढ़ी थी, ठीक है, ओजोन, ओजोन मंडल जो बोल रहा हूँ आप लोगों को, वायुमंडल की लेयर जो पढ़ी है वो बताइए आप लोगों को, उसको देख लीजिएगा। फिर नदियाँ डिस्कस की हमने, और नदियों के किनारे कुछ शहर हैं वो डिस्कस कर लिए हैं। इसको मैं यहीं ओवर कर रहा हूँ, ओके।